हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में देखेंगे कि R J forty five wall socket को किस तरीके से पंच कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने यहाँ पे एक वॉल सॉकेट रखा हुआ है, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का ये दिखता है। तो यहाँ पीछे देखेंगे जो तो मेरा पावर आउटलेट है, जो कि मेरा बोर्ड है, यहाँ पे एक सॉकेट छुटा हुआ है जिसमें ये लगेगा। तो मॉडलर है पूरी तरीके से, इसको किस तरीके से पंच करेंगे और आपका जो दूसरा एंड है उसको किस तरीके से पंच करेंगे, इस वीडियो में हम पूरा देखेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि आपको एक कटर की ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा आपको कुछ इस तरीके के पंचिंग टूल की ज़रूरत पड़ेगी, जैसा कि आप देख सकते हैं ये पंचिंग टूल है। यहाँ पे आपका इस कुछ इस तरीके से बना हुआ है। इसका बेसिकली यूज़ करके हम इसमें केबल्स को पंच करेंगे और एक तरह से ये कटर का भी काम करता है, तो केबल्स को कट करने में भी यूज़ होता है। ये बेसिकली अगर आपने कभी ये जो R J forty five connector को पंच करने का जो यूज़ होता है ये कटर, इसके साथ ये फ्री मिलता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप कंप्यूटर मार्केट से परचेज कर सकते हैं, बहुत ही आसान और सस्ता सा है। इसके अलावा एक पंचिंग टूल और आता है जिसमें ब्लेड लगा हुआ होता है, तो उसका लिंक मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कोशिश करूंगा कि इसका भी लिंक मैं नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूं, तो आप उसको भी बाई कर सकते हैं। तो उसमें बेसिकली क्या होता है, कटर साथ में होता है, तो जैसे आप इसको पंच करते हैं तो जो एक्सेस केबल होता है, जो एक्स्ट्रा केबल बढ़ा हुआ होता है, वो कट हो जाता है। लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है, हम इससे यूज़ करके इसको पंच कर सकते हैं, प्लस कटर से हम जो एक्सेस केबल है उसको काट सकते हैं, तो काफ़ी आसानी से ये हो जाएगा। तो केबल को पंच करने से पहले एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो आपको जान लेना चाहिए। तो बेसिकली इसमें क्या है, कलर कोडिंग जो होता है वो किस ऑर्डर में रखना है, मतलब जो केबल्स के कलर होते हैं उनको किस ऑर्डर में रखना है। इसके लिए बेसिकली दो मेथड फॉलो होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पीछे स्क्रीन पे देख सकते हैं। एक है टी फाइव सिक्सटी एट ए और एक है टी फाइव सिक्स एट बी। तो ये दो कलर मेथड है, आप इनमें से कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली इसमें कुछ इस तरीके से होता है कि स्ट्रेट केबल बनाते हैं हम, क्रॉस केबल बनाते हैं। स्ट्रेट केबल वो होता है जिसके दोनों एंड पे सेम मेथड फॉलो किया जाता है, चाहे आप T five six eight A follow करो या फिर टी फाइव सिक्स एट बी आप फॉलो करो। क्रॉस केबल कैसे बनाते हैं? क्रॉस केबल में बेसिकली क्या होता है, एक एंड पे आपका T five six eight A होता है और दूसरे एंड पे आपका फाइव सिक्स एट बी होता है, तो उसको उसको बोलते हैं क्रॉस केबल। तो चलिए मैं आपको पंच करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसको पंच करेंगे और कलर कोडिंग के बारे में आपको उसके बाद थोड़ा सा और आइडिया हो जाएगा। ओके गाइस, तो अभी हमारे पास ये केबल है। अब इसको इमेजिन कर लेते हैं कि हमारा ये पूरा केबल है जो वायरिंग होके गई हुई है घर में। तो ये इसका एक एंड है, ये दूसरा एंड है। तो मेरे केस में मान लेता हूँ कि मुझे एक जो है R J forty five connect करना है और दूसरे साइड में मुझे ये वॉल सॉकेट पंच करना है। लेकिन अगर आपको दूसरे साइड में भी वॉल सॉकेट ही लगाना है तो आप जैसे ही इसको पंच करेंगे जिस ऑर्डर में, सेम इसकी जगह पे आप दूसरे साइड में ये पंच कर देंगे आप वॉल सॉकेट। लेकिन इसमें भी अगर आप नंबरिंग देखेंगे, इसका कलर कोडिंग देखेंगे, तो सेम वही कलर कोडिंग होगा जो इस साइड में मैं फॉलो करने वाला हूँ। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो इसको छिलते हैं इसको। आप देखेंगे कटर इस तरीके से इसको रख के घुमाएंगे ना, तो ये बड़े आराम से ये निकाल देते हैं कट करके। उसके बाद आप इसको अलग कर लेंगे। तो इसको मैं थोड़ा कट करके निकाल देता हूँ।
ओके, उसके बाद ये जो ग्रुप्स है ना, लाइक जो पहला ग्रुप है, जैसे ये एक है, ये इसको बोलते हैं ब्राउन वाइट, ये ब्राउन, ये सॉलिड ब्राउन है और इसमें ब्राउन और वाइट का मिक्सअप है। तो अगर आपको ये कलर कोडिंग के बारे में आइडिया नहीं है तो आप इससे जान सकते हैं कि क्या है। इस पर ध्यान से देखेंगे तो ब्राउन वाइट दोनों बना हुआ है। इसी तरीके सारे पेयर में है, लाइक ये, ये आपका जो है इसको बोलते हैं ब्लू वाइट, और ये सॉलिड ब्लू है तो ब्लू, ब्लू वाइट ब्लू। और आपका इसी तरीके से ये ऑरेंज वाइट ऑरेंज है, और इसके अलावा लास्ट वाला जो ग्रुप है आपका ग्रीन वाइट ग्रीन है। इस तरीके से छिलने के बाद इसको यहाँ पे आप देखेंगे नंबरिंग बना हुआ है। इस साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ नंबर वन, then to है, थ्री आपका इस साइड में यहाँ है, अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे यहाँ पे थ्री दिया हुआ है, फोर यहाँ पे है, फाइव यहाँ है, सिक्स यहाँ है, सेवन और एट यहाँ पे है। तो अगर आप सेवन और एट को देखेंगे तो यहाँ पे वाइट बना हुआ है सेवन में और एट में ब्राउन बना हुआ है। तो जो सेवन है वो ब्राउन वाइट है बेसिकली, और एट जो है वो तो ब्राउन ही है। फाइव में, फोर और फाइव में क्या है, फोर जो है आपका ब्लू वाइट है और फोर जो है आपका ब्लू है, सॉलिड ब्लू है। बस आपको जो कन्फ्यूज़न है वो एक और तीन वाले में है। लाइक एक तो वाइट है, तीन भी वाइट है, लेकिन किस में कौन सा लगेगा, लाइक ऑरेंज वाइट लगेगा या फिर ग्रीन वाइट लगेगा, ये बस कन्फ्यूज़न है। तो जैसा कि मैंने बताया कि हम T five six eight B follow करेंगे। फाइव सिक्स एट बी का जो कलर कोडिंग होता है वो एक नंबर पे होता है ऑरेंज वाइट, दो नंबर पे होता है ऑरेंज। तो हमारे केस में अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑरेंज वाइट को ले लेंगे एक नंबर पे, ऐसे बस फंसा देना है, इसको कुछ दबाना नहीं है। और दूसरे नंबर पे ऑरेंज आता है हमारा T five six eight B के अकॉर्डिंग। तीन नंबर पे हमारा जो आता है वो है ग्रीन वाइट आता है, तो तीन नंबर यहाँ पे है हमारा, तीन नंबर पे हमारा ग्रीन वाइट आ गया, तीन नंबर पे हमारा ग्रीन वाइट आ गया, चार नंबर पे ब्लू आ गया। इसके अलावा फिर पाँच नंबर पे हमारा आएगा ब्लू वाइट, तो पाँच हमारा इस पे यहाँ पे है, जस्ट चार के पास साइड में ही है, तो ये आ गया हमारा ब्लू वाइट। अब हमारा आया छः नंबर जो कि हमारा यहाँ पे है, तो छः नंबर पे हमारा आएगा ग्रीन, क्योंकि हमारा जो ऑरेंज है वो तो चला गया दो नंबर पे, तो हमारा छः नंबर पे आ गया ग्रीन, क्योंकि इसी दो नंबर में कन्फ्यूज़न था, तो ये हो गया। और लास्ट के जो दो नंबर हैं लाइक, अ, ब्राउन वाइट सात नंबर पे चला गया, और जो ऑरेंज, अ, ब्राउन है ये आपका आठ नंबर पे। तो इस तरीके से आपका जो है ये केबल इस तरीके कनेक्ट करने के बाद इसको किसी सॉलिड सरफेस पे रखेंगे, लाइक क्योंकि इसको हमें पंच करना है, और उसके बाद इससे हम यहाँ पे इस तरीके से दबाएंगे। आप देखेंगे इस तरीके से आप दबाते चले जाएंगे सबको। आप मेक श्योर हो जाएं कि सारे केबल अच्छे से कनेक्ट हो गए हैं। और उसके बाद जो एक्सेस केबल है जो साइड में है, इसको आप कट करके निकाल दीजिए।
तो इस तरीके से आप देखेंगे जो आपका पंच हो गया। और उसके बाद इसके साथ एक देखेंगे इस तरीके का प्लास्टिक का कैप आता है, तो इसमें जो ये वाला साइड होता है ना, ये इसमें थोड़ा सा उठा हुआ है। अगर आप अपोजिट साइड देखेंगे तो इस तरह इस साइड में खाली है। तो जो उठा वाला साइड है, जिस साइड से आपका केबल आया ना, ऐसे रख के इसको इस पर दबा देंगे। इसको दबा देंगे तो ये सिक्योर हो जाएगा। उसके बाद आप इसको वॉल में आसानी से लगा सकते हैं। और दूसरे साइड की बात करें तो जैसे मैंने बताया, जिस जो जो कलर कोडिंग हमने यहाँ पे फॉलो किया है जिस तरीके से, सेम कलर कोडिंग आपको दूसरे एंड पे भी फॉलो करना है। T five six eight B बस आपको याद रखना है। अगर आप T five six eight A follow कर रहे हैं तो आपको दोनों side T five six eight A ही फॉलो करना है। तो बस आपको इतना ही करना था। तो इस तरीके से आप आसानी से इसको पंच कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के इस बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटे के इस आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन एक्टिवेट करें। धन्यवाद।